अपोजिशन का कहना है कि इस तरह के इस तरह की चीज़ों को बार बार उठाना, कोई मुद्दों को पकड़ना, असली मुद्दों से जनता को भटकाना है। हाँ, जहाँ असली प्रॉब्लम है, जैसे कि चाइना जो कि कह रहा है कि अरुणाचल प्रदेश हमारा अभिन्न अंग है, उसने अपने जो है तीस नाम भी दे दिए हैं अरुणाचल प्रदेश के अंदर।
नहीं नहीं,
हाँ, तो इसके बारे में क्या कहेंगे आप?
देखिए, विपक्ष को अपने गिरबान में झांकना चाहिए, उन्हें हमारी चिंता नहीं करनी चाहिए हमको क्या करना है क्या नहीं करना है। जो करना चाहिए, जो उचित है, वही हम लोग कर रहे हैं।
पर चाइना चाइना पर खास करके जो चाइना की मिलिट्री ने पहले बोला, अभी भी जो है उनके बयान बराबर आ रहे हैं, इन बयानों को आप कैसे देखते हैं कि अरुणाचल प्रदेश के बारे में जो बयान खास करके आ रहे हैं, उस पर मैं आपसे सीधा सवाल पूछ रहा हूँ।
दो टूक शब्दों में अरुणाचल भारत का था, भारत का है और भारत का रहेगा।
जी, और उसके लिए हमें जो भी करना पड़े हम करेंगे।
बिल्कुल।
जी, तो इस पर कोई सॉफ्ट पेडलिंग और ये इशू?
प्रश्न ही नहीं खड़ा होता।
जी राजा जी, चाइना से थोड़ा Pakistan की ओर मुड़ते हैं। अभी कल ही जो है गार्डियन, फॉरेन पब्लिकेशन है गार्डियन, उसमें एक आर्टिकल आया है, उसमें कहा है, उस आर्टिकल ने कहा है कि जो है भारत ने Pakistan की धरती में बीस लोगों को, बीस इंडिविजुअल्स को, terrorist को जो है पिछले कुछ सालों में मारा है, उन्हीं की धरती में जाके मारा है। और जो है इस पर तमाम क्या कहते हैं, उन्होंने बहुत रिसर्च की है, बहुत लोगों से बात की है। ये पहले हम लोगों के बारे में कनाडा में भी बोला गया, यूएस में भी ये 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 चर्चा हुई पहले, पर Pakistan की ये नई चर्चा है, बीस लोग। तो इसको आप कैसे देखते हैं कि ये क्या, उस आर्टिकल में ये भी कहा है कि जो है भारत जो है केजीबी और मुसाद से जो है काफ़ी इन्फ्लुएंस्ड है, तो उनकी भी जो इंटेलिजेंस एजेंसी है रॉ वगैरह इस तरीके का काम कर रही है, कोई स्लीपर सेल है यूएई में, उसने जो है इसमें उसका रोल रहा है, और बीस लोगों को, मतलब एक आध लोग नहीं, बीस terrorist को जो है हमने कुछ सालों में मारा है।
बीस terrorist को मारा है।
हाँ हाँ जी, हाँ, मतलब terrorist कह लीजिए, लोगों कह लीजिए, पर वहाँ उनके पर उनकी धरती में मारा है।
कोई भी terrorist हमारे पड़ोसी देश से यदि भारत को डिस्टर्ब करने की कोशिश करेगा, यहाँ पर यदि आतंकवादी हरकतें करेगा तो उसका मुंह तोड़ जवाब देंगे।
जी,
यदि वो भग कर Pakistan में जाएगा तो Pakistan में घुस कर मारेंगे।
तो ये बात आप मतलब कह रहे हैं, जो प्रधानमंत्री भी कह रहे हैं कि अब वो भारत वो भारत नहीं रहा जो कि बगल में खड़े होकर तमाशा देखता रहेगा, घर में घुस कर मारेगा।
बिल्कुल, प्रधानमंत्री जी ने जो कहा है बिल्कुल सच कहा है, और यह ताकत है भारत की, और Pakistan भी इसे समझने लगा है। वैसे भारत बराबर अपने पड़ोसी देशों के साथ अच्छे रिश्ते बनाकर रखना चाहता है, चाहे कोई भी हमारा पड़ोसी देश है। और आज देखा होगा आपने, पास्ट हिस्ट्री उठाकर देखिए कि आज तक न तो हमने दुनिया के किसी देश पर कभी आक्रमण किया है अथवा आक्रमण की पहल की हो, कभी नहीं किया, और न तो दुनिया के किसी देश की एक इंच जमीन पर हम लोगों ने कभी कब्जा करने की कोशिश की है।
जी जी।
यह भारत का चरित्र रहा है। लेकिन भारत को बार बार कोई आंख दिखाएगा, भारत में आकर आतंकवादी गतिविधियों को बढ़ावा कर देने की कोशिश करेगा तो उसकी खैर नहीं है।
नहीं, बहुत बहुत बड़ा स्टेटमेंट है। Pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर पीओके के बारे में भी आपने अक्सर बातें की है, इसका कोई टाइम फ्रेम है? इसको हम लोग कैसे, वहाँ के हिंदू मुसलमान आप लोग कहते हैं कि भारत, भारत के ही लोग हैं, तो इसका टाइम फ्रेम क्या है, उसको हम कैसे इस मामले को रिजॉल्व करेंगे?
वैसे पाक अधिकृत कश्मीर का जहाँ तक प्रश्न है, वो पहले भी भारत का था, आज ही है और कल भी रहेगा। ठीक है, इस समय कुछ हैं परिस्थितियाँ ऐसी, लेकिन आप आश्वस्त रहिए, पीओके के लोग ही ये मांग करेंगे कि हम भारत के साथ जाना चाहते हैं।
और ये सब ये, ये प्रायोरिटी रहेगी थर्ड टर्म में सरकार की, सरकार की थर्ड टर्म में ये प्रायोरिटी रहेगी।
मैंने कहा ना, पाक अधिकृत कश्मीर के की जनता ही ये मांग करेगी कि हमको मर्ज किया जाए भारत के साथ।
जी।
हम भारत से बिल्कुल अलग नहीं रह सकते। और आपने देखा होगा एक दो प्रदर्शन वहां पर हुए थे
जी।
और भारत के कश्मीर के साथ वो लोग मिलना चाहते हैं। देख रहे हैं कि तेजी के साथ धारा 370 समाप्त होने के बाद कश्मीर में स्थिति सामान्य हुई है और विकास की गति भी तेज हुई है।
जी। कश्मीर, क्योंकि आपने अभी बात कही, तो क्या वहाँ पे आफ्सा हटाएंगे आप? आफ्सा को हटाएंगे आप?
अब लगभग वो समय आ गया है कि हटाया जा सकता है, लेकिन अब तो गृह मंत्रालय को इस संबंध में फैसला करना पड़ेगा सारी रिपोर्ट आ जाने के बाद।
हाँ,
लेकिन मैं समझता हूँ,
अमित शाह जी ने अभी कहा है कि जो है उसको हटाने की एक वो हो सकती है।
हाँ वही मैंने कहा ना, परिस्थितियाँ ऐसी बन गई हैं कि अफस्पा हटाया जा सकता है, लेकिन इस संबंध में जो भी निर्णय करना होगा वह गृह मंत्रालय करेगा।
जी, थोड़ी सी बात आपके मंत्रालय की भी कर लें, मान चुनावी चुनाव का माहौल है तो इस तरह की बातें रह जाती हैं। डिफेंस एक्सपोर्ट्स बीस हज़ार करोड़ से ज़्यादा, ये ये कैसे हासिल कर पाए आप, आगे का क्या प्लान है?
बस दृढ़ इच्छा शक्ति, स्ट्रांग विल पावर और हमारे प्रधानमंत्री का विजन और उनकी दृढ़ इच्छा शक्ति। उन्होंने कहा हर मामले में भारत आत्मनिर्भर बनना चाहिए। यदि हर मामले में भारत को आत्मनिर्भर बनना है तो उसे रक्षा के मामलों में भी भारत को आत्मनिर्भर बनना चाहिए। एक उनका यह संकल्प था और उसी संकल्प के आधार पर हम लोगों ने अपने कदम आगे बढ़ाए और आज बीस हजार करोड़ से अधिक का, मतलब लगभग इक्कीस हजार करोड़ रुपए का हमारा एक्सपोर्ट का टारगेट ये पहुंच गया। और आप देखिएगा आगामी कुछ ही महीनों के अंतर्गत ये और अधिक आगे बढ़ने वाला है। 2014 में जब हम लोग आए थे उस समय रक्षा उपकरणों का जो एक्सपोर्ट होता था वो बामुश्किल 900 करोड़ या कुछ ऐसे ही था, आसपास था 900 करोड़।
जी।
अब आप समझिए इतने ही समय में हम लोग 900 करोड़ से बढ़कर एक्सपोर्ट को इक्कीस हजार करोड़ रुपए तक ले गए।
जी।
और हम लोग की बराबर कोशिश यही रहती है कि अब रक्षा उपकरण भी चाहे टैंक हो, तोप हो, गोले हो, मिसाइल हो, एमिनिशंस हो, अब भारत में बनने चाहिए और भारतीयों के हाथों से बनने चाहिए।
जी,
यहाँ तक कि इंजन भी, फाइटर प्लेन के इंजन भी, उसके लिए भी समझौता हम लोगों ने कर लिया है।
इस चीज़ में हम लोग कुछ पीछे रह गए, कुछ काम धीमी गति से चल रहा है डीआरडीओ में।
किसमें?
यही जैसे चाइना की जो नेवी है, सबमरीन हो, वॉरशिप हो, बहुत बड़ी, बहुत बड़ी उनकी जो है वो है। हमारे पास सिर्फ 16 ऑपरेशनल सबमरीन्स हैं। आ, कुछ डीआरडीओ इस चीज़ में आने, आने वाले समय में गति, गति बढ़ेगी इसकी, फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट्स वगैरह पे,
नहीं नहीं, डीआरडीओ तो अपना काम कर ही रहा है, बिल्कुल बिल्कुल, यह सब सारा काम चल रहा है, तेजी के साथ काम चल रहा
तो इसमें आपको लगता है आने वाले अगले कार्यकाल पे इस पे काम और तेज़ी से होगा?
है, तेजी से हो ही रहा है। हाँ, उस समय अगले कार्यकाल कार्यकाल में उसके परिणाम दिखने लगेंगे लोगों को।
जी राजनाथ जी, आप, आप आज से नहीं, बहुत पहले से जब से आप राजनीति में हैं, आपके संबंध हर पार्टी से अच्छे रहे हैं। आपने एक, एक हरदम एक द्वार खोल के रखा है जिससे कि बातचीत होती रहे, लोगों से मिलना जुलना चलता रहे, चाहे, चाहे राजनीतिक परिस्थितियाँ कैसी भी हों। क्या आपको आज लगता है कि वो उस तरह की परिस्थितियाँ आज नहीं रहीं, कि आज बहुत एक ऐसा माहौल बन गया है जिसमें लोग कुछ भी बोल जाते हैं, लोग जैसे मोदी को गोली मारो, कोई बोलता है मोदी का लाठी मारो, सर फोड़ो, इस तरह की बातें, कंगना रनौत जी के खिलाफ कुछ बोल दिया, हेमा मालिनी जी के खिलाफ कुछ बोल दिया, तो ये क्या आप देखते हैं कि ये स्तर गिरता जा रहा है, इसको आप कैसे देखते हैं?
नहीं नहीं, इस प्रकार के आरोप लगाने से लोगों को बचना चाहिए, इस प्रकार के शब्दों के प्रयोग से भी बचना चाहिए। स्वस्थ लोकतांत्रिक व्यवस्था में इसकी अपेक्षा नहीं की जाती है। और प्रधानमंत्री के बारे में तो बहुत ही नाप तौल कर बोलना चाहिए, क्योंकि मैं मानता हूं कि प्रधानमंत्री केवल व्यक्ति ही नहीं है, प्रधानमंत्री एक संस्था होता है। और आपने देखा होगा किसी भी प्रधानमंत्री के बारे में यदि कुछ बात हमने कही होगी तो बड़े नपे तुले शब्दों में कही होगी,
जी जी
लेकिन जिस तरीके से, जिस प्रकार के शब्दों का ये लोग प्रयोग कर रहे हैं, ये स्वस्थ लोकतांत्रिक व्यवस्था में इसकी इसकी कहीं कोई गुंजाइश नहीं है।
राजनाथ जी, इस चुनाव में तीन और राज्य हैं जिनका एक अहम रोल होगा आपके इस नंबर को अचीव करने में, 370 जो आप कह रहे हैं, और वो हैं बिहार, महाराष्ट्र और बंगाल। तो एक एक करके बिहार, बिहार पर आप, आपकी समझ और आपकी पकड़ बहुत अच्छी है।
बिहार में पूरा पूरा फट फट फट।
हाँ, आप सब में पूरा पूरा।